भगवान श्री कृष्ण गीता के तेरहवें अध्याय में सत्रहवें श्लोक में कहते हैं, ज्योतिषामपि तज्ज्योतिस्तमसः परमुच्यते। वह परमात्मा ज्योतियों का भी ज्योति है और माया के अत्यंत परे है। ज्योति यानी कि प्रकाश। प्रकाश इस संसार में सबसे शुद्धतम चीज़ है, सबसे शुद्धतम ऊर्जा है। फिजिक्स ये कहती है, साइंस ये कहती है कि जो कुछ भी हमें दिखाई दे रहा है, जो कुछ भी पदार्थ हमें दिखाई देते हैं, वो पदार्थ असलियत में प्रकाश का ही रूप है। अगर अंत में आप जाएंगे तो आपको प्रकाश ही मिलेगा। तो पदार्थ मृत है, असलियत में तो सिर्फ प्रकाश ही है। तो जितनी गहराई में हम जाते जाते हैं, हमें पार्थिव कम मिलता है, पदार्थ कम मिलता है, हमें सिर्फ ऊर्जा मिलती है, सिर्फ प्रकाश दिखाई देता है। जैसे कोई टेबल सामने रखी हो, हमें टेबल तो दिखाई दे रही है उस समय, परंतु उस टेबल को अगर एनालाइज करें, माइक्रोस्कोपिकली देखें, अगर और गहराई में जाते हैं तो धीरे धीरे मॉलिक्यूलर लेवल तक हम पहुंचते हैं, फिर अणुओं के लेवल पर पहुंचते हैं, एटम्स के लेवल पर पहुंचते हैं, फिर और ज़्यादा अंदर पहुंचते हैं तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन दिखाई देते हैं। वो विद्युत कण, वो प्रकाश के कण ही मिलते हैं। तो अंत में जो आता है वो आता है प्रकाश। तो बाहर से जो मैटर है वो मैटर एक्चुअली में एनर्जी का ही रूप है। तो एनर्जी ही मैटर के रूप में, पदार्थ के रूप में अभिव्यक्त होती है। तो जितना भी मैटर दिखता है, जितना भी पदार्थ दिखाई देता है, वो सघन रूप है प्रकाश का। तो प्रकाश का ही रूप है जो हमें इस संसार के अंदर दिखाई देता है। जितनी वस्तुएं दिखाई देती हैं सब के अंदर वही चेतन तत्व है, वही ऊर्जा है, वही प्रकाश है। दूसरी चीज़ हमें समझनी है कि जो प्रकाश है, जो लाइट है, वह अपने आप में हो सकती है, जीवन की ज़रूरत नहीं, परंतु जो जीवन है वो प्रकाश के बिना हो ही नहीं सकता। जो लाइफ है वो प्रकाश के बिना रह ही नहीं सकती। हम इस धरती पर हैं क्योंकि प्रकाश है, ऊर्जा मिल रही है, तभी हम जीवित हैं। अनेक अनेक ऊर्जा स्रोत हैं जिनसे जीवन मिलता है। तो जीवन द्वितीयक हो जाता है और जो प्राथमिक है वह जो फर्स्ट है वो प्रकाश है। अगर प्रकाश ना हो तो फूल नहीं खिलेंगे, ये जीवन नहीं चलेगा।
ये वृक्ष नहीं जीवित रह पाएंगे, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। तो सब कुछ प्रकाश के कारण होता है। जब एक बच्चा पैदा होता है तो प्रकाश की जो पहली किरण पड़ती है उसके ऊपर, उस प्रकाश के कारण ही जो उसके लंग्स हैं और जो उसके हार्ट हैं उनके बीच में एक कनेक्शन स्थापित होता है और वो जो रिफ्लेक्स एक्शन है उससे जीवन की शुरुआत हो जाती है। तो बिना प्रकाश के कोई चीज़ शुरू नहीं हो सकती। इसलिए हमारी जो संस्कृति है वह प्रकाश की संस्कृति है, हम प्रकाश के उपासक हैं। कहा जाता है कि सुबह समय पे उठिए और समय पर सोइए। क्यों बोला जाता है कि जल्दी उठा जाए, ब्रह्म मुहूर्त में उठा जाए? जितना हम जल्दी उठते हैं, हम सूर्य की उपासना करते हैं, वो जो प्रकाश है वो हमारे शरीर को शक्ति देता है। जिन देशों के अंदर सूरज की रोशनी नहीं पहुंचती, सनलाइट नहीं पहुंचती है, वहाँ के लोग डिप्रेशन में रहना शुरू कर देते हैं, बहुत डिप्रेशन होता है। साथ ही साथ जो सर्केडियन रिदम है बॉडी की, जो बायोलॉजिकल क्लॉक है, वो पूरी तरीके से उनकी डिस्टर्ब होने लगती है। आज के समय में लोग बहुत देर देर तक सोते हैं और लोग सुबह टाइम पर भी नहीं उठते हैं। जो लोग सुबह 10 बजे 11 बजे उठ रहे हैं सो के, तो उनकी पूरी बॉडी डिस्टर्ब हो जाती है। रात में देर देर तक काम करना, लैपटॉप्स पे वर्क करना, इतना डिजिटलाइजेशन हो चुका है कि आप डिजिटल मीडिया के बिना रह ही नहीं पाते हैं। तो वो जो लाइट उसकी आ रही होती है उसका प्रभाव आपके पिट्यूटरी पर और आपके पीनियल ग्लैंड के ऊपर पड़ता है, आपके मेलाटोनिन पर असर आता है। रात्रि में बहुत से लोगों की नींद डिस्टर्ब हो जाती है, जो लोग बहुत देर तक टीवी देखते हैं या फिर फ़ोन को देखते हैं। फ़ोन देखते देखते सो जाना आजकल एक एडिक्शन हो गई है। रात को व्हाट्सएप पे अपना स्टेटस अपडेट करके सोते हैं। ये सब चीज़ें हमारे शरीर पर प्रभाव डालती हैं। तो कृष्ण यहाँ कहते हैं परमात्मा ज्योतियों का भी ज्योति है, तो प्रकाश की उपासना करनी है। सुबह उठकर टाइम से आप अपनी एक्सरसाइज करें, व्यायाम करें, सूर्य की उपासना यानी सूर्य नमस्कार करना, एक्सरसाइज करना। सूर्य नमस्कार के 12 आसन होते हैं जिसमें मंत्रों का प्रयोग किया जाता है और पहला मंत्र बोला जाता है सूर्य के लिए, ओम मित्राय नमः। सूर्य हमारा मित्र है। मित्र क्यों है? क्योंकि ये हमारे शरीर की, मन की रक्षा कर रहा है, हमें तेज प्रदान कर रहा है। तो शरीर के अंदर विटामिन्स बनते हैं। बहुत से लोगों को विटामिन डी की प्रॉब्लम हो रही है आज के समय में, क्योंकि सुबह उठते नहीं हैं। सूर्य की वो जो रोशनी है सुबह सुबह, वो आपके शरीर में विटामिन्स का निर्माण करती है, हार्मोन्स का निर्माण करती है, मेटाबॉलिज्म आपका अच्छा होता है, यानी भोजन जो है ऊर्जा में परिवर्तित होना ज़रूरी है कि सारा भोजन पूरी तरह ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाए। तो सुबह टाइम से उठना, सूर्य की उपासना करना, ये आपके मन पर प्रभाव डालेगी, आपको पॉजिटिविटी देगी।
साथ ही साथ हम लोग बुद्धि के लिए भी प्रार्थना करते हैं, गायत्री की उपासना करते हैं। हम गायत्री से भी यही प्रार्थना करते हैं कि वह तेज हमारे अंदर आए। तो तेज की उपासना करना, प्रकाश की उपासना करना, यह जीवन का कर्तव्य है। जीवन चलता ही प्रकाश से है, जीवन चलता ही ऊर्जा से है। ये जो प्रकाश है ये निरपेक्ष है, सारी चीज़ें इस संसार की सापेक्ष हैं, रिलेटिव हैं, लेकिन सिर्फ प्रकाश ही निरपेक्ष है। उसकी एक गति होती है, उसकी एक वेलोसिटी होती है। 1,96,000 मील प्रति सेकंड से लाइट चलती है और जो लाइट है उसकी एक एब्सोल्यूट गति है, जो गति जो है बाकी किसी चीज़ की हो नहीं सकती। इतनी फास्ट लाइट चलती है संसार के अंदर। हर चीज़ की तुलना है, लेकिन जो प्रकाश है उसकी तुलना नहीं हो सकती है। समय का जो मापदंड वैज्ञानिकों ने बनाया है वो भी प्रकाश का ही बनाया है कि सूर्य से धरती की दूरी कितनी है उसे नापने के लिए कितने समय में प्रकाश पहुंचेगा, उसे लाइट ईयर्स में बोला जाता है कि हम यहाँ से कितने लाइट ईयर्स में दूसरी गैलेक्सी में जा सकते हैं, दूसरे प्लैनेट में जा सकते हैं। तो जो गति है इस प्रकाश की, उस गति को कोई नहीं छू सकता, उसका अतिक्रमण नहीं कर सकता। सबसे फास्टेस्ट गति ही प्रकाश की मानी जाती है। और अगर कोई वस्तु प्रकाश की गति से चलने लग जाए, मैं एक पत्थर फेंकूं और पूरी तेजी से फेंकूं और वो प्रकाश की गति से चलने लग जाए, तो वह भी प्रकाश ही बन जाएगा। पत्थर जो है प्रकाश में परिवर्तित हो जाएगा। साइंटिस्ट कहते हैं कोई भी यान, कोई भी चीज़ अगर लाइट की गति से चलती है तो वो प्रकाश ही बन जाती है, वो लाइट बन जाती है। साथ ही साथ में ये जो प्रकाश होता है, ये प्रकाश को किसी वाहन की आवश्यकता नहीं, किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं। हम सभी को किसी न किसी मीडियम की आवश्यकता होती है। यानी मछली जो है उसे पानी की आवश्यकता है, उसे आप बाहर ला दीजिए समुद्र से, नदी से, वो मर जाएगी, क्योंकि माध्यम चाहिए जीवन जीने के लिए। हमें वायु चाहिए, हम एयर के बिना नहीं जी सकते और एयर का भी एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन हम लेते हैं, कितनी ऑक्सीजन, कितनी नाइट्रोजन। लेकिन जो प्रकाश है बिना किसी माध्यम के चलता है। पहले लोग कहते थे ईथर है, लेकिन अब साइंटिस्ट ने ये पता किया है कि शून्य है, अंतरिक्ष में, ब्रह्मांड में कुछ भी नहीं है, शून्य है। तभी तो हम चंद्रमा पर रह नहीं सकते। क्यों नहीं रह सकते? क्योंकि कोई वातावरण नहीं है, कोई माध्यम नहीं है, कोई ऑक्सीजन नहीं है वहाँ पर।
जो प्रकाश है उसे किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं, वो शून्य में गति करता है, शून्य उसको नष्ट नहीं कर सकता, हम नष्ट हो सकते हैं। साथ ही साथ इस प्रकाश को न धकाया जा सकता है, न कोई इसको गति दे सकता है। सब चीज़ें धकाई जाती हैं, धक्का दी जाती हैं। जैसे हम पत्थर को फेंकते हैं या कोई भाला फेंकते हैं तो वो उतनी ही शक्ति से चलता है जितनी शक्ति हमने उसको दी है। वो अपनी शक्ति से नहीं चलता, परंतु प्रकाश अपनी शक्ति से चलता है। ये पूरा जो जीवन है, फूल खिलते हैं, हमारी श्वासें चलती हैं, हम सब ऊर्जा ले रहे हैं, लेकिन प्रकाश किसी से ऊर्जा नहीं लेता, परमात्मा किसी से ऊर्जा नहीं लेता। वो ऊर्जा स्व उत्पादित है, स्वयं उत्पन्न हो रही है। कहीं भी जो ऊर्जा का स्रोत दिखता है उसमें अंत में प्रकाश ही मिलता है। जैसे हम भोजन करते हैं, हम कोई फल खाते हैं, ये फल कैसे बना? जो वृक्ष है वो प्रकाश को सोखते हैं, वो जो फोटॉन्स हैं वो प्रकाश के जो कण हैं वो जाते हैं पत्तों में, फिर फोटोसिंथेसिस होती है, ऑक्सीजन ग्लूकोज बनता है और फिर फल का निर्माण होता है। वही फल हम खाते हैं। हम प्रकाश को सीधा नहीं खा सकते तो फल के द्वारा हम खाते हैं। तो सब कुछ प्रकाश से चलता है। तो भौतिक जीवन में भी प्रकाश से चलता है और जो अंदर का जीवन है वो भी प्रकाश से ही चलता है। हमारे भीतर के प्रकाश तक पहुंचना ही हमारा लक्ष्य है। तो भौतिक जीवन का आधार भी प्रकाश, धर्म का आधार भी प्रकाश। तो जो साधक कहते हैं कि जब साधना करते हैं तो हम भीतर प्रकाश को अनुभव करते हैं, और ये जो प्रकाश है इस यह कोई उगता या फिर डूबता नहीं। जैसे सूर्य तो उगता और डूबता भी है, ये जो प्रकाश है ये तो सदा रहता है और ये हमें गाइड करता है। जो अपने इस प्रकाश तक पहुंच जाता है वो ज्योतियों का भी ज्योति जो परमात्मा है वहाँ तक पहुंच जाता है, उसी को अमृत उपलब्ध होता है। अमृत अवस्था यानी डेथलेस अवस्था तक पहुंचता है, अमृत तक पहुंचता है। तो हम सबका जो लक्ष्य है वो भी इसी अमृत तक पहुंचना है, उसी परमात्मा तक पहुंचना है, उसी प्रकाश तक पहुंचना है। सभी को hariom.